तो उत्तर प्रदेश समेत चार राज्यों में जीत के बाद भारतीय जनता पार्टी के तमाम सांसद मंत्री जहां उत्साहित है, तो वहीं दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री BL Verma ने कहा कि केशव प्रसाद मौर्य एक लोकप्रिय नेता हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनका हारना दुर्भाग्यपूर्ण है, इसकी समीक्षा की जाएगी। वहीं यूपी के तमाम मुद्दों पर हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने केंद्रीय मंत्री BL Verma से खास बातचीत की। क्या कुछ और कहा उन्होंने, वो भी सुनिए।
इस वक्त बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री BL Verma जी। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें, न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड जीत हासिल की है। यूपी की अगर बात करें तो इतनी बड़ी जीत की वजह क्या लगता है आपको?
देखिए, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की जीत ये भाजपा के निष्ठावान देवतुल्य कार्यकर्ताओं के परिश्रम की पराकाष्ठा की जीत है। ये जीत उत्तर प्रदेश की महान जनता की जीत है। और ये जो चुनाव था पूरी तरह से हम विकास के मुद्दे पर, सुरक्षा के मुद्दे पर और माननीय प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में जो भी चुनाव हो रहे हैं, हम उस चुनाव में परचम फहरा रहे हैं। तो हम कह सकते हैं माननीय प्रधानमंत्री का नेतृत्व पूरा देश, पूरे सारे प्रदेश स्वीकार करते हैं।
इसके अलावा अगर यूपी की ही बात करें तो जो कैबिनेट में मंत्री थे, चाहे केशव प्रसाद मौर्य हों, उनके समेत तकरीबन दर्जन भर से ज्यादा मंत्री हैं जो हार गए हैं। इसके पीछे रीजन, वजह आपको क्या लगता है?
देखिए, इतनी बड़ी जीत में कहीं कुछ कमियां रह जाती हैं। माननीय केशव प्रसाद मौर्य जी हमारे आ, मैं कह सकता हूं बहुत लोकप्रिय नेता हैं और पूरे उत्तर प्रदेश में उनकी चुनाव में डिमांड थी और पूरे प्रदेश में वो चुनाव प्रचार कर रहे थे। जिस समय प्रदेश के अध्यक्ष थे उस समय उन्हीं के नेतृत्व में हमने 2017 का चुनाव लड़ा था और उस समय माननीय केशव प्रसाद मौर्य जी दो सौ पैंसठ प्लस की बात कहते थे, लेकिन कार्यकर्ता हमारे और जनता अब की बार 300 पार की बात कहती थी और 300 पार करके दिखाया था।
बीजेपी से अलग हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक बार फिर भाजपा पर तंज कसते हुए कहा है कि मैं राजनीति का कच्चा खिलाड़ी नहीं हूं। साथ ही वो पुराना जो डायलॉग बोलते थे नेवले वाला, वो एक बार फिर से उन्होंने बोला है।
अब मैं माननीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी के विषय में क्या कह सकता हूँ, वो स्वयं ही जो बोलते हैं और जनता उसका जवाब दे देती है। मुझे जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। मुझे लगता है कि जनता ने जवाब उनको दे दिया है।
आखिरी सवाल, अखिलेश यादव ने यह भी कहा है कि ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी को हराया नहीं जा सकता। इस बार बीजेपी की सीटें कम हुई है, भविष्य में और भी कम होगा।
देखिए, अखिलेश यादव जी चाहे जो बोले, लेकिन हाँ, वो जो बोलते हैं ठीक उसका उल्टा होता है। और मैं कह सकता हूँ कि झूठ बोलने का उन्होंने ठेका ले रखा है। 2014 में बोले थे कि हम साठ में साठ सीटें जीत करके और माननीय मुलायम सिंह यादव को प्रधानमंत्री बनाएंगे। जनता ने उनको याद दिला दिया कि तुम झूठ बोलते हो। 2017 में उन्होंने कहा था कांग्रेस के साथ गठबंधन करके कि हम ये दो लड़कों की जोड़ी कमाल करेगी, 300 पार करेगी, लेकिन 47 सीटों पर सिमट कर रह गए। फिर बुआ जी के पास पहुंचते हैं कि बुआ जी, बुआ भतीजे एक हो जाएंगे तो हम सभी 80 सीटों पर चुनाव जीतेंगे, लेकिन जब चुनाव 2019 का आता है, सपा बसपा एक हो जाते हैं तो अखिलेश यादव जी के हाथ में उनकी पार्टी के पास 5 सीटें रह जाती हैं। ये अलग बात है कि 2014 में परिवार के ही 5 आए थे, 2019 में परिवार से थोड़ा सा एक दो अलग से हो गए थे, और 2022 में नया गठबंधन करते हैं, बेमेल गठबंधन करते हैं, तभी उन्होंने कहा था हम 400 जीतेंगे, 400।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।